फ्रेंड्स, हमारा बेली फैट हमारे लिए किसी सिरदर्दी से कम नहीं होता। कभी ये कम हो जाता है और कभी ये बढ़ जाता है। जी हाँ फ्रेंड्स, मैं हूँ Dr. Seema Gupta, एक आयुर्वेदिक डॉक्टर, और हमने अपने पहले वीडियो में जाना था बेली फैट होने के कारण और उसको कम करने के लिए कुछ एक्सरसाइजेस। साथ ही फ्रेंड्स, हमने दूसरे वीडियो में जाना बेली फैट को कम करने के लिए कुछ योगा पोजेस, और आइए आज के वीडियो में जान लेते हैं बेली फैट को कम करने के लिए इफेक्टिव डाइट टिप्स और साथ ही कुछ एक्स्ट्रा इफेक्टिव टिप्स।
अब समय है कि खान पान में क्या शामिल करें कि हमें पेट पर चर्बी ना जमे। अगर हम खान पान को संतुलित नहीं रखते हैं तो जितनी भी एक्सरसाइज कर लें पेट की चर्बी कम नहीं होगी। तो सुबह उठते ही करीब 2 गिलास गुनगुना पानी पिएं ताकि, ताकि आपका पेट साफ हो जाए। शौच से निवृत्त होने के बाद 1 गिलास गुनगुने पानी में नींबू मिलाकर पिएं। जिन्हें शुगर है वो नींबू पानी में चीनी ना मिलाएं और जिन्हें उच्च रक्तचाप है वो बिना नमक के पिएं। फ्रेंड्स, नींबू पानी पीने से शर्त या वजन कम होता है। नाश्ता करने से 15 मिनट पहले करीब 5 से 6 बादाम खाएं। इस बादाम को रात भर पानी में भिगोकर रखें, सुबह छिलका उतार कर खाएं। बादाम खाने से शरीर को जरूरी पोषक तत्व मिलते हैं। बादाम में फाइबर होता है जो भूख को मिटाता है, मिटाता है। फ्रेंड्स, नाश्ता कम फैट वाले दही के साथ 2 चपाती खा सकते हैं। इसकी जगह 2 ब्राउन ब्रेड, ब्रेड भी ले सकते हैं जिस पर बादाम वाला बटर लगा सकते हैं। इनकी जगह 1 कटोरी ओट्स भी खा सकते हैं। फ्रेंड्स, 2 घंटे के बाद अगर आप सुबह समय पर नाश्ता कर लेते हैं तो 11 बजे के आसपास कोई भी फल खा सकते हैं या फिर फ्रूट सैलेड भी खा सकते हैं। फ्रेंड्स, दोपहर का खाना खाने से पहले सब्जियों का सैलेड ज़रूर खाएं। सलाद खाने से शरीर को अतिरिक्त फाइबर मिलता है। इसके बाद 1 या 2 रोटी और साथ में मिक्स सब्जी व उबली दाल ले सकते हैं। अगर नॉन वेज खाते हैं तो मछली का एक टुकड़ा ले सकते हैं। कोशिश करें कि खाना 1 बजे तक खा लें। फ्रेंड्स, शाम को डिनर से पहले शाम करीब 5 बजे एक फल या फिर 1 गिलास बिना क्रीम वाला दूध पी सकते हैं। इसके अलावा ग्रीन टी या फिर नारियल पानी भी पी सकते हैं। फ्रेंड्स, रात का खाना हमेशा हल्का होना चाहिए, 8 बजे तक कर लेना चाहिए। डिनर में बिना बटर के वेज या फिर चिकन सूप ले सकते हैं। इसके बाद सब्जी के साथ 1 या 2 रोटी ले सकते हैं। फ्रेंड्स, दूरी बनाएं शक्कर युक्त व डिब्बा बंद खाद्य पदार्थ खानों से, स्टार्च युक्त खाद्य पदार्थ जैसे चावल, नूडल्स, पास्ता और ब्रेड से। इनकी जगह ब्राउन राइस और ब्राउन ब्रेड का सेवन करना चाहिए। तंबाकू, शराब व सिगरेट से परहेज करना चाहिए। फ्रेंड्स, आगे कुछ और ज़रूरी टिप्स जिनकी मदद से पेट की चर्बी को कम किया जा सकता है। संतुलित मात्रा में खाएं। दिन भर में 3 बार पेट भर भोजन करने से हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम ठीक से काम नहीं कर पाता, इसलिए हर 2 से 3 घंटे में थोड़ा-थोड़ा खाते रहें। अधिक पानी पिएं। दिन में 8 से 10 गिलास पानी पीना सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है। पानी तभी नहीं पीना चाहिए जब आपको प्यास लगी हो या फिर गला सूख रहा हो। हर तय समय पर थोड़ा सा पानी पीना चाहिए। पानी पीने से ओवर ईटिंग की आदत कम हो सकती है।
फ्रेंड्स, नाश्ता करना ना भूलें, जितनी ज़रूरी सांस लेना है उतना ही ज़रूरी नाश्ता है। कुछ लोग सोचते हैं नाश्ता नहीं करने से वज़न कम होता है, जबकि ऐसा नहीं है। उल्टा नाश्ता ना करने से हमारी भूख बढ़ती है और हम ज़्यादा उल्टा सीधा खा लेते हैं, जिससे वज़न बढ़ने की समस्या पैदा हो सकती है। फ्रेंड्स, ग्रीन टी लेनी चाहिए, इसमें एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं जो मोटापा और चर्बी घटाने में सहायक होते हैं। इसे दिन भर में कम से कम 2 से 3 ग्रीन टी पी सकते हैं। साथ ही पोटेशियम युक्त खाद्य पदार्थ लेने चाहिए, जिनमें कि एवोकैडो, केला, पपीता, आम और खरबूजे में भरपूर मात्रा में पोटेशियम होता है, जो शरीर में पानी की कमी नहीं होने देता है और वज़न कम करने में हेल्प करता है। फ्रेंड्स, साथ ही फल और सब्जियां दिन भर में थोड़ी-थोड़ी मात्रा में इनका सेवन करते रहना चाहिए, इससे भूख कम लगेगी और मोटापा कम करने में मदद मिलेगी। फ्रेंड्स, साथ ही स्मूदी संभव हो तो दिन की शुरुआत फलों की स्मूदी के साथ करें, खासकर तरबूज की स्मूदी का सेवन करना चाहिए। तरबूज में पर्याप्त मात्रा में पानी होता है, इसे खाने के बाद पेट भरा रहता है और कुछ खाने का मन नहीं करता। ऐसे में जब आप खाना नहीं खाएंगे तो संभव है कि पेट की चर्बी कम होगी। फ्रेंड्स, साथ ही पूरी नींद लेना भी बहुत ज़रूरी है फैट को कम करने के लिए। हर किसी को 7 से 8 घंटे की नींद लेनी ही चाहिए। कम से कम या ज़्यादा सोना दोनों ही वज़न बढ़ाने के लिए अहम कारण है। अगर आप पूरी नींद सोते हैं तो पाचन तंत्र अच्छे से काम करता है और भोजन को पचाता है। फ्रेंड्स, कमर या पेट पर जमी चर्बी ऐसी समस्या नहीं है कि उसे दूर ना किया जा सके। बस ज़रूरत है तो तय दिनचर्या का पालन करने और नियमित व्यायाम करने की।
आई होप फ्रेंड्स आपको ये सारी जानकारी अच्छी लगी होगी। बने रहें चैनल ayurved guide के साथ। आज ही सब्सक्राइब करें और ऐसे ही अपडेट्स पाने के लिए।